Hi, I am Sushmita Banerjee. आज हमारा टॉपिक है कि हम अपने गोल तक कैसे पहुँचे। पहले मैंने एक video बनाई थी कि हम अपना गोल कैसे सेट करें। अगर आपका कोई गोल नहीं है तो पहले वो देख के अपना गोल डिसाइड करके आइए। और अगर आपने अपना गोल सेट कर लिया है लेकिन आपको नहीं पता कि आप उस तक पहुँचे कैसे, तो इस video को पूरा देखिएगा। और दोस्तों, पिछली बार मैंने वेट गेन के ऊपर एक video बनाई थी, अगर आपने वो अभी तक नहीं देखी तो आप जाके देख सकते हो। तो चलिए आज का video स्टार्ट करते हैं। Number one, watch your goal every day. मैंने आपको पहले बताया था एक पेज में अपना गोल लिखने के लिए, तो अब आपको क्या करना है कि उस गोल को रोज़ एक बार खोल के देखना है। इससे क्या होगा कि आपको उस गोल तक पहुंचने की चाहत और भी बढ़ जाएगी। नंबर टू, सब गोल्स। अगर आपका गोल बहुत बड़ा है तो ऑब्वियसली आप एक ही दिन में और बहुत आसानी से तो उस तक पहुंच नहीं सकोगे। तो आपको उस मेन गोल के लिए बहुत सारे सब गोल्स बनाने पड़ेंगे। जैसे कि अगर आपको सिंगर बनना है तो पहले आपको अच्छे से रियाज करना है, फिर पता लगाना है कि ऑडिशन कहाँ है, फिर वहाँ पे सिलेक्ट होना है, उसके बाद कंपटीशन जीत के आप सिंगर बन सकते हो। तो सिंगर बनना आपका मेन गोल है और रियाज करना, ऑडिशन देना, ये सारे sub goals. Number three, easy to hard. अगर आप पहले ही अपना हार्ड वाला goal achieve करने की कोशिश करो तो हो सकता है कि आपको पहले ही बहुत डिफ़िकल्टीज फेस करना पड़े और आप डीमोटिवेट हो जाओ। तो पहले अपना इजी वाला गोल पूरा करो, फिर हार्ड वाला। नंबर फोर, रिमूव बैरियर्स। मुश्किल काम में बाधाएं तो आती है, जैसे कि बहुत लोग आपको कह सकते हैं कि ये मत करो, तुमसे नहीं होगा, तो आपको ये नहीं सुनना है। या तो आप उनको समझाने की कोशिश करो या फिर उनसे दूर रहो और जितने भी बाधाएं आए सबको हटा दो। <laughs> मेरा मतलब इंसान को मत हटाओ, मैं चीज़ों के बारे में बोल रही हूँ। Number five, don't reveal. कई बार ऐसा होता है कि हम अपना गोल दूसरों से शेयर करते हैं और वो हमें डीमोटिवेट करते हैं या कहीं ना कहीं हम खुद भी डीमोटिवेट हो जाते हैं। इसलिए अपना गोल तब तक किसी से शेयर मत करो जब तक आप उसे पूरा ना कर लो। लेकिन अगर आपको किसी की सलाह की ज़रूरत है तब आप ले सकते हो। तो दोस्तों, आशा करती हूँ इन पांच पॉइंट से आप अपने गोल तक पहुँच जाओ।
लक्ष्य तो सबका होता है, लेकिन सबका पूरा नहीं होता। क्या हुआ अगर बड़ा सपना है मेरा, करके दिखाऊंगी, फिर बोलना कि यकीन नहीं आता। अगर आपको आज की video अच्छी लगी तो एक लाइक, कमेंट, शेयर और SUBSCRIBE कर देना। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट Tuesday को। Good bye and achieve your goals.